दोस्तों नमस्कार, मैं हूं रूपा पंडित और आप देख रहे हैं खास मुलाकात। ये कार्यक्रम खास मुलाकात, इस कार्यक्रम में हमारे स्टूडियो में हम हर समय आपको एक नई हस्तियों से मिला मुलाकात करवाते हैं और आज हमारे साथ हमारे स्टूडियो में एक ऐसी हस्ती मौजूद है जो कि वैसे तो किसी परिचय की मोहताज नहीं है, लेकिन फिर भी आ, हम आपको उनका परिचय बताएंगे। हमारे साथ आज स्टूडियो में मौजूद है धनश्री लेकुरवाले, जो कि world and Asian yoga champion है। इनकी क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपने एम ए किया है योगा शास्त्र में, then M S C आपका स्टार्ट है एम एस सी इन मैथ्स में, और हम बात करेंगे इनसे इनके इंटरनेशनल अचीवमेंट्स के बारे में, नेशनल अचीवमेंट्स के बारे में, स्टेट और अदर अवार्ड्स के बारे में। तो सबसे पहले तो मैडम आपका स्टूडियो में हमारा बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
दोस्तों हम सबसे पहले आप इनसे बात करेंगे कि योग जो है वो एक्चुअल में क्या है, योग की शुरुआत कहाँ से हुई, योगा के प्रकार कौन कौन से हैं। आजकल हम लोग देख रहे हैं कि बहुत से ट्रेंड में आ गया है जुम्बा क्लासेस, योगा और पंचक्रम पद्धति। तो एक्चुअल में ये पद्धति होती क्या है? आज हमने स्टूडियो में खास इसी चीज़ पे विषय पर बात करने के लिए आपको बुलाया है। तो मैम ये बताइए कि योगा क्या है?
योगा ये एक्चुअली अगर देखा जाए ना, ये एक संस्कृत शब्द है जो यूज शब्द से जो बना गया है, तो उसी का ये मीनिंग होता है कि योगा। आप देखते हो कि जब हम योगाभ्यास करते हैं तो हमें क्या होता है कि हम आत्मा से परमात्मा को मिलते हैं, है ना।
राइट।
तो बहुत बार ये कहा जाता है, अब ऋषि मुनि को भी देख लीजिए जब वो करते थे, तो इसलिए जो लोग अष्टांग योग फॉलो करते हैं, स्पेशली अगर देखा जाए तो मैं भी अष्टांग योग फॉलो करती हूँ, जिस जिसमें आता है यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान, समाधि।
जी।
अब देखिए जो ऋषि मुनि थे वो समाधि तक जाते हैं, है ना, बट हम जो सामान्य जनता है वो नहीं जा पाती है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट लेवल है हमारे लिए।
राइट।
तो देखिए जो योग जो है, जैसे आ, सबको योग मुझे लगता है अभी तो पता ही है, बट ये अष्टांग योग हो गया, हठ योगा हो गया, ये भी हमें पता होना बहुत इम्पोर्टेंट है।
मैम चूंकि आपने योगा के बारे में बताया तो आप मुझे बताइए कि इंटरनेशनल लेवल पर आ, कौन सी योगा का प्रकार सबसे ज़्यादा चलता है?
देखिए मैं तो एज अ स्पोर्ट्स में इसमें लिए बात करूंगी, क्योंकि देखिए जब इंटरनेशनली जब हम परफॉर्म करते हैं तो वहाँ पे अष्टांग योग, हठ योग ये नहीं होते, एक वहाँ पे ट्रेडिशनल योगा जिसमें हर एक इसके अलग अलग आसन वहाँ पे उन्होंने दिए हैं, तो ट्रेडिशनल योगा एक इवेंट होता है और जो प्लेयर ट्रेडिशनल में अच्छा परफॉर्म करता है वो प्लेयर फिर आर्टिस्टिक योगा हो गया, रिदमिक योगा हो गया, फिर आर्टिस्टिक पेयर हो गया, इसमें पार्टिसिपेट कर सकता है।
राइट। राइट। जी।
तो उसके अगर देखा जाए इंटरनेशनल लेवल पे बहुत अलग अलग एक्चुअली इवेंट्स हैं।
हम्म दर्शकों, जैसा कि आपने जाना इनसे कि योग एक्चुअल में क्या है, तो योग संस्कृत भाषा के युज धातु से निकला है, जिसका अर्थ होता है हमारी आत्मा का परमात्मा से मिलन। यानी कि कोई भी योग साधारण नहीं होता। यदि आप उस योग को पूरी तरीके से अंतरात्मा में जाकर करेंगे तो वो योग जो है वो एक्चुअल में सफल साबित होगा। मैडम ये बताइए कि जैसे अंतरा आ, सबसे पहले हमारे भारत की बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की शुरुआत कब हुई थी?
इक्कीस जून ट्वेंटी फिफ्टीन, ये एक्चुअली पूरा इंडिया means not only in India but पूरे जग भर में twenty first June twenty fifteen में ये हुआ था।
हाँ
और मैं बताऊंगी बहुत अच्छी मेमोरी मेरे इसके साथ है, क्योंकि जब फर्स्ट योगा सेलिब्रेट हुआ था, आप सभी ने यहाँ पे इंडिया में किया होगा, बट मैंने तो फर्स्ट जो योगा था वो वियतनाम में हमारी चैंपियनशिप चल रही थी, एशियन चैंपियनशिप, तो मैंने वहाँ पे first international yoga day celebrate किया है।
जी। हम्म ग्रेट।
और मुझे प्राउड है कि जो शुरुआत जो हुई है योगा की वो इंडिया से हुई है और इंटरनेशनल लेवल ही देखिए आज हम योग दिवस सेलिब्रेट कर रहे हैं।
राइट। एक्चुअल में योग है क्या? योग की मुद्राएं बताइए।
देखिए, योग की बहुत अलग मुद्रा है, या फिर हम इसमें मुद्राओं की बात करें, प्राणायाम की बात करें।
हम्म जी।
आ, मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बताया था कि योगा जो है ना वो हर एक छोटी छोटी चीज़ है, चाहे आप मुद्रा ले लो, चाहे आप इवन सिंपली हमें पता है हम जनरली ओमकार भी अगर करते हैं, हम ज्ञान मुद्रा या फिर चिन्ह मुद्रा का यूज करते हैं, तो वो छोटी छोटी मुद्रा है जो बचपन से हमें सिखाई जाती है, उसके बहुत बेनिफिट्स होते हैं।
राइट। हम्म हम्म हम्म
फिर वो प्राणायाम भी अब देखिए, बट हाँ मैं यहाँ पे अगर मैं प्राणायाम का अगर उल्लेख कर रही हूँ तो मैं सबको बताना चाहूँगी कि हर कोई एक, आप लोगों को पता है कि कोई प्राणायाम अगर हम हमारे आगे कर रहा है तो हम क्या करते हैं, वो देख के हम करते हैं, या फिर कोई मुद्रा हो कि आगे वाला करता है हम देख के उसे फॉलो करते हैं।
हम्म हम्म हम्म
बट मेरे हिसाब से वो नहीं करनी चाहिए, क्योंकि कभी कभी ऐसे होता है जब मम्मी करती है तो बच्चे भी करना ट्राई करते हैं और सभी प्राणायाम बच्चे नहीं कर सकते हैं।
ऑब्वियसली।
तो कुछ कुछ चीज़ें जहाँ लगता है मुझे गुरु शिष्य में शिष्य कहीं ना कहीं बहुत इम्पोर्टेंट होता है।
और एक्चुअल में आपकी बातों से मुझे ऐसा लगता है कि योगा सीखना जो है वो सबके बस की बात नहीं है, क्योंकि कॉपी कट कॉपी पेस्ट तो हर कोई कर लेता है, लेकिन एक्चुअल में योगा के बहुत से साइड इफ़ेक्ट्स भी हैं। तो मैं आपसे जानना चाहूँगी कि क्या आ, मतलब कैसा होगा जब गलत तरीके से कोई योगा करे, तो साइड इफ़ेक्ट्स ऑफ योगा बताइए।
देखिए, पहले आ, कोई भी चीज़ रहे उसके दो साइड्स होते हैं, है ना, एक पॉजिटिव होगा एक नेगेटिव होने ही वाला है।
राइट, नेगेटिव होगा।
तो थोड़ी देर पहले जो मैंने उल्लेख किया था कि हम किसी भी में कहीं लगा देंगे चैनल्स पे, हम और देख के कॉपी करेंगे।
हम्म हम्म राइट
तो हर एक चीज़ तो देखिए यहाँ पे हर एक चीज़ हर एक पर्सन नहीं कर सकता है। यहाँ पे सबकी कैपेसिटी अलग है, उसकी फिजिकल स्ट्रेंथ अलग है, उसकी मेंटली स्ट्रेंथ अलग है, उसका एज अलग होता है।
राइट
अब हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, कहीं चैनल पे कहीं या फिर यूट्यूब पे हमने लगा दिया और हम करने के लिए बैठ गए।
हम्म
अब मुझे बताइए, अगर हम दोनों भी हैं, जब तक आपको क्या हुआ एग्जैक्टली, चाहे फिर आपको अगर थायराइड है या फिर कुछ पी सी ओ डी प्रॉब्लम है या फिर कुछ अलग हेल्थ इश्यूज है, जब तक आप मुझे नहीं बता पाओगे तो मुझे नहीं लगता है परफेक्ट आपके लिए क्या योगा रहेगा, ये मैं आपको सजेस्ट नहीं कर पाऊंगी।
हम्म राइट हम्म हम्म हम्म
तो वैसी ही चीज़ है, अगर हम कभी कभी क्या होता है, मैंने देखे हैं, क्योंकि मेरा भी एक स्टूडियो है nagpur में योगा लाइफ सेंटर, तो वहाँ पे हमने ये देखा है कि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कहीं कहीं देख के कर लेते हैं या फिर कोई गार्डन्स में कर लेते हैं, फिर कोई बोलता है कि यहाँ पे मुझे ऐसे पेन हो गया, कुछ हो गया।
राइट हम्म
तो वही मैंने जो बताया है कि हर एक इसके दो साइड्स है। पहले आप देखिए कि आप कितना कर सकते हो, अच्छे प्रॉपरली गुरु के पास जाइए और उनसे सीखिए, बहुत अच्छे पॉजिटिव उसके रिजल्ट्स है।
राइट,
निगेटिव में ये होता है, मैं अब निगेटिव एक्चुअली बोलना नहीं चाहिए, निगेटिव एग्जैक्टली सबको पता होना चाहिए कि positive and negative sides भी क्या होती है।
दर्शकों को पता चलना चाहिए। right
तो निगेटिव बहुत बार ये होता है कि मुझे पता है कि मुझे हाई बी पी है, बट आपको ये नहीं पता ना कि हाई बी पी वालों ने कौन सा योगा करना चाहिए, कौन सा नहीं करना चाहिए।
राइट
अब देखिए, मैंने मास्टर किया या फिर अब मैं बोलूँ कि बीस साल मैंने योगा में अब डाल दिए कि इतने सालों से मैं योगा अभ्यास कर रही हूँ, तो बहुत सारा नॉलेज है। सिर्फ नॉलेज आप लोगों को ग्राउंड में इम्पोर्टेंट नहीं होता है। योगा एक ऐसा है, यहाँ पे आपको थ्योरी नॉलेज होना भी इम्पोर्टेंट है और उतना ही प्रैक्टिकल नॉलेज होना भी इम्पोर्टेंट है। तो जैसे होता है कि एक आधा, जैसे मैंने कपालभाति का आपका आपको एग्जाम्पल बता रही थी, कपालभाति मैंने कर दिया और मुझे पता है मुझे हाई बी पी है। अब मुझे बताइए, जब हम कपालभाति कर रहे हैं तो हम क्या कर रहे हैं, इनडायरेक्टली यही रहा कि ब्रीद ब्रीद आउट कर रहे हैं और वो भी फोर्सफुली कर रहे हैं।
जी, ब्रीथ आउट कर रहे हैं,
अगर हमें बी पी भी है तो उसमें तो हमारा क्या हो रहा है कि हमारा बी पी जो है वो हाई बी पी तो डेफिनेटली और हम उसमें कर रहे हैं कि और हम कपालभाति कर रहे हैं, तो इसमें आप देखिए जनरली कि इसमें साइड इफेक्ट्स हो जाएगा।
हाई बी पी हाई होगा
तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे मीन्स बहुत छोटी छोटी चीज़ें, इसलिए मैंने बोला कि ये प्रैक्टिकली नहीं तो थ्योरी नॉलेज भी होना बहुत इंपॉर्टेंट है, अदरवाइज तो साइड इफेक्ट सभी चीज़ों के हैं।
ऑब्वियसली। तो दर्शकों देखा आपने, योग का अभ्यास शरीर और मन को विकसित करने में तो मदद करता ही, लेकिन इसे किसी भी दवा के विकल्प के रूप में प्रयोग नहीं किया जा सकता। लेकिन आपको ब, हम बताते हैं कि इसके लिए एक प्रशिक्षित योग शिक्षक की देखरेख में योगा सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसका अभ्यास करना बहुत ज़्यादा आवश्यक होता है जब हमें किसी भी चीज़ को सीखने की लालसा होती है। किसी भी चिकित्सीय स्थिति के मामले में हमें अपने डॉक्टर और योग शिक्षक से परामर्श लेकर मैं आपको सलाह दूंगी कि योगा का अभ्यास शुरू करें। मैम ये बताइए कि जब हम शुरुआत करते हैं योगा की तो फर्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए? मतलब एकदम से आ, हम कहेंगे कि नहीं आपको एक्यूरेट अपना वेट लॉस करने, अगर मैं वेट लॉस की बात करूं तो एक्यूरेट नहीं, आपको वेट लॉस के लिए एक घंटा देना ही पड़ेगा, तो क्या ये सही है? टाइम ड्यूरेशन कितना होना चाहिए?
मैं थोड़ी देर पहले जैसे बताया था कि हर एक इसकी पर्सनालिटी यहाँ अलग अलग होती है।
नहीं, यदि हमें फर्स्ट टाइम हम योगा की शुरुआत कर रहे हैं तो उसमें टाइम ड्यूरेशन कितना होना चाहिए मिनिमम?
स्टार्टिंग हाँ स्टार्टिंग में बोलूँगी, देखिए आप कोई भी चीज़ कीजिए, अगर आप एक घंटा उसको नहीं देंगे तो बेनिफिट्स नहीं होंगे, क्योंकि शुरुआत करने के लिए उसे एक्सेप्ट करने के लिए भी तो थोड़ा समय चाहिए।
जी।
तो स्टार्टिंग तो आपको एक घंटा देना ही चाहिए, फिर उसके बाद धीरे धीरे आप जितना अच्छे से कर पाओगे तो उतना आप उसमें टाइम बढ़ाते जाइए।
हम्म हम्म राइट। तो मैम एक्चुअली योगा का समय क्या होना चाहिए, मॉर्निंग में या फिर इवनिंग में?
बेस्ट तो आप सबको पता है कि मॉर्निंग सबसे बेस्ट है और स्पेशली ओपन एयर में कीजिए तो उसके बेनिफिट ज़्यादा है। बट आजकल हम ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में है, सब जॉब करते हैं और सबके अपने अपने अलग अलग लाइफस्टाइल है, तो ये इसके हिसाब से बहुत सारे लोग अगर इवनिंग में भी करना चाहते हैं तो कोई बात नहीं, आप कीजिए। देखो मेन है कुछ ना करने से अच्छा है कि हम करें।
कुछ करें, राइट।
एग्जैक्टली exactly. तो सुबह रहे शाम आप कीजिए, बट बेस्ट समय तो मॉर्निंग का ही है।
मॉर्निंग का है, बट चूंकि आपने देखा कि आज की लाइफ इतनी फास्ट हो गई है कि लोगों को मॉर्निंग में समय नहीं मिलता, तो वो क्या कोशिश करते हैं कि हम लंच के बाद या डिनर के बाद कुछ एक्सरसाइज कर ले तो हमारा वेट लॉस हो जाएगा। बट स्टिल क्या खाना खाने के बाद योगा करना सही है?
डेफिनेटली नहीं, क्योंकि देखिए आप कहीं पर भी जाइए योगा के लिए आपको समय बताया गया है, आप इवनिंग आवर्स में कर, कर सकते हो। आप ये तो नहीं कि रात के हम मिस ग्यारह बजे योगा करें या फिर रात के दस बजे योगा करें, तो ये तो सही नहीं है।
हाँ हाँ हाँ।
जब हमारे कैंप्स लगते हैं, मुझे याद है इंटरनेशनल, तो अब हम करते हैं क्योंकि हमारी वो चैंपियनशिप आने वाली होती है।
हम्म हम्म हम्म
बट अगर डेली अगर नॉर्मल कोई पर्सन रहे तो मैं उनको बताऊंगी कि ये बहुत गलत है। बहुत बार मैंने क्लब्स में भी इवन देखा है कि बच्चे कुछ खा के आ जाते हैं या फिर बड़े, बस मैंने तो अभी कुछ नहीं जस्ट चाय लेके आई हूँ, तो ये भी गलत है।
हम्म
अगर आपको कुछ स्नैक भी खाना है, जैसे आपको छः बजे अगर योगाभ्यास करना है, इवनिंग की मैं बात कर रही हूँ, अगर छः बजे आपको करना है तो आप चार के पहले कुछ खा सकते हैं, बट टू आवर्स मैं बोलूँगी कुछ मत खाइए, क्योंकि बहुत बार ये होता है कि उसकी वजह से एब्डोमेन पेन हो गया या फिर ये छोटी छोटी चीज़ें आपको आपको खुद ध्यान में आ जाए कि मुझे तकलीफ हो रही है।
हम्म हम्म जी। मतलब योगा करने के टू आवर्स पहले और टू आवर्स बाद में थोड़ा सा आ, हमें ब्रेक लेना चाहिए।
थोड़ा ब्रेक एक्चुअली लेना ही चाहिए।
अच्छा अच्छा, मीन्स हो सके तो योगा जो है वो मॉर्निंग का ही बेस्ट होता है, because खुली हवा में स्वच्छ हवाएं आती हैं तो नॉन पोल्यूशन इसमें वो काफ़ी अच्छा होता है योगा का।
मैम और बताइए कि अभी जो ट्रेंड में जुम्बा बहुत चल रहा है, तो योगा और जुम्बा क्लासेस में क्या अंतर है?
आ, देखिए योगा मिस योगा आपको पता है, आप मेंटली और फिजिकली दोनों भी अगर हेल्दी रहना चाहते हैं तो योगा कभी भी बेस्ट है। आप दुनिया के कहीं पर भी चले जाइए, कितना भी पैसा खर्च कर लीजिए, बट मैं बोलूँगी जो योगा से आपको मेंटली रिलैक्सेशन मिलेगा वो किसी चीज़ से नहीं मिल सकता है। हाँ, फिजिकल एक्टिविटी आप बहुत अलग अलग तरीके से कर सकते हो, कोई गेम्स, कोई अलग अलग गेम्स हो सकते हैं, बट मेंटली रिलैक्सेशन के लिए योगा, मेडिटेशन, ये सारी चीज़ें वो ही इम्पॉर्टेंट है और वही कीजिए।
राइट। मैम अगर हम लेडीज़ की बात करें तो लेडीज़ में चूँकि पता है आपको बहुत सी प्रॉब्लम्स होती हैं, तो उन्हें ऐसा कौन सा पर्टिकुलर योगा आसन करना चाहिए जिससे उनकी बहुत सारी प्रॉब्लम्स जो हैं उनका थोड़ा सॉल्व हो जाए वो?
देखिए जनरली ना अभी की जनरेशन में बोलूँगी कि चाहे वो लेडीज़ रहे या फिर गर्ल्स रहे, P C O D, P C O S, thyroid या फिर ओबेसिटी, ये बहुत ज़्यादा कॉमन प्रॉब्लम है, बहुत ही ज़्यादा।
right, कॉमन हो गई है, हाँ, राइट
और स्पेशली अब कोविड के इसमें बोले कि सबने बैठ बैठ के वर्क किया तो बहुत सारे लोगों में एक है कि बैक एक भी होने लग गया है।
राइट
तो ये चार पाँच इस पर मैं बताऊंगी। अगर आप लोग को पीसीओडी, पीसीओएस है तो डेली आपने एक्सरसाइज करना ही है। देखिए सबके पास ट्वेंटी फोर आवर्स होते हैं, अब वो हमें पता है कि हमने कैसे उसको टाइम मैनेजमेंट करना है। तो यहाँ पे जितने भी लेडीज़ और गर्ल्स ये शो देख रहे हैं तो उनको मैं यही बोलूँगी कि फिफ्टीन मिनट्स तो हम खुद के लिए निकाल ही सकते हैं। तो उसमें आपने क्या करना है, पहले स्टार्टिंग देखिए, अगर किसी भी इसकी हम शुरुआत अगर डायरेक्टली करें विदाउट एक्सरसाइज तो कहीं ना कहीं आपको बॉडी पेनिंग होगी, या फिर बहुत बार ये होता है कि हमारी बॉडी इतनी स्टीफ हो जाती है और फर्स्ट डे हमने करने के बाद हमें लगता है अभी तो बहुत हो गया, अब नहीं हो रहा है क्योंकि बॉडी पेनिंग अभी स्टार्ट हो रहा है तो मैं आज कर लिया उसके बाद नहीं करूंगी।
राइट।
ये गलत है। आप धीरे धीरे उसका अभ्यास बढ़ाइए, पहले स्टार्टिंग फिफ्टीन मिनट से कर लीजिए। जैसे अगर गर्ल्स के लिए अगर मैं बताऊंगी, आप धनुरासन कीजिए, मत्स्यासन कीजिए। ये जनरली थायराइड थायराइड बहुत कॉमन है तो इसलिए मैं बताऊंगी मत्स्यासन वगैरह ये बहुत हेल्प करेंगे। उष्ट्रासन जो हो गया, नौकासन है, ढेर सारे ऐसे आसन है, बट प्रॉपरली ट्रेनर के पास जाके ही इसका अभ्यास कीजिए।
दोस्तों तो सुना आपने कि एक ट्रेनर मतलब योगा शिक्षक का आपके जीवन में कितना महत्व होता है, और सबसे ज़्यादा जो कि इन्होंने कहा कि लेडीज़ में बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं और सारी प्रॉब्लम का सोल्यूशन जो है सिर्फ पंद्रह मिनट है। क्योंकि मैम ने कहा कि हमारे पास चौबीस घंटे होते हैं और चौबीस घंटे में से सिर्फ पंद्रह मिनट अगर हम अपने खुद के लिए निकालें तो शायद बहुत सी बीमारियों को हम अपने से दूर रख सकते हैं। और एक योगा शिक्षक की तो खास ज़रूरत होती ही है। आज हमने खास आप ही लोगों के लिए योगा शिक्षक का क्या महत्व होता है और सही गाइडेंस के में आप अगर योगा सीखते हैं तो उसके कितने सारे बेनिफिट्स आपको मिल सकते हैं, ये हमने जाना। INBCN के खास मुलाकात में फिलहाल के लिए लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। मिलते हैं इस ब्रेक के बाद।
दोस्तों, एक बार फिर आ, इस खास मुलाकात इस कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं आपको परिचय करवा देती हूँ एक बार फिर कि हमारे साथ यहाँ योगा चैंपियन धनश्री लेकुरवाले यहाँ पर स्टूडियो में उपस्थित हुए हैं और हम अपने क्वेश्चंस को और आगे बढ़ाते हुए, मैडम सबसे पहले आप मुझे अपने इंटरनेशनल, नेशनल, स्टेट लेवल के अचीवमेंट्स के बारे में बताइए, स्पेशली हमारे दर्शकों को।
आ, ये जो शुरुआत है योगा की, ये तो बीस साल पहले हो चुकी थी। मैं बहुत छोटी थी, मुझे याद है कि आ, वो जो टाइम था योगा का वो बहुत अलग था और अभी जो हम योगा को जानते हैं ये बहुत ही अलग था। तो बीस साल में ऐसे पहले मैंने स्टेट चैम्पियन डिस्ट्रिक्ट खेला था, डिस्ट्रिक्ट में गोल्ड मेडल जीता था।
Wow,
उसके बाद फिर स्टेट, डेफिनेटली हर एक गेम में ऐसे ही होता है कि पहले आप लोग को डिस्ट्रिक्ट लेवल क्रॉस करना है, उसके बाद आप लोग स्टेट लेवल में जाओगे, उसके बाद आप नेशनल लेवल पार्टिसिपेट करोगे, नेशनल्स में जाओगे, और उसके बाद फिर फेडरेशन कप जो होती है, और उसके बाद होता है इंटरनेशनल राउंड्स, और international के लिए हम लोग क्वालिफाई होते हैं।
right,
तो ये जो जर्नी है बहुत ज़्यादा मुझे लगता है बहुत बड़ी है, क्योंकि सबको लगता है कि योगा से ना ये बहुत इजी है, बट मुझे लगता है कि यहाँ पे देखिए जो मेरी शुरुआत जो हुई थी बीस साल पहले, पहले वाला योगासन और अभी मैं बोलूँगी बहुत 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 डिफरेंस है दोनों में भी। जो मेरी इंटरनेशनल की जो शुरुआत हुई है वो हुई है टू थाउजेंड थर्टीन से।
okay,
two thousand thirteen में मैंने फर्स्ट टाइम इंडिया के लिए खेला था और वो बहुत अच्छी मेमोरी थी, क्योंकि मुझे लगता है हर कोई जो प्लेयर होता है उसके लिए जो इंडिया का ब्लेजर है वो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है।
right,
कोई भी प्लेयर है जब आ, बस वो मैं बोलूँगी कि हम ऐसे एक्सप्लेन नहीं कर पाते, वो बहुत अलग खुशी होती है कि फर्स्ट टाइम जब इंडिया का ब्लेजर मिलता है। तो फर्स्ट टाइम जब मैंने इंडिया के लिए खेला था तो वो time best Asian player award भी मिला था, तो ये मेरे लिए बहुत बड़ा अचीवमेंट था, क्योंकि फर्स्ट टाइम खेलने के बाद अगर इतनी बड़ी हिस्ट्री अगर आप क्रिएट कर रहे हो तो सबसे बड़ी अच्छी बात है।
obviously, बिल्कुल।
और सेकेंड फिर टू थाउजेंड थर्टीन के बाद टू थाउजेंड फोर्टीन था साउथ कोरिया, टू थाउजेंड फिफ्टीन था Thailand, two thousand sixteen Vietnam, two thousand seventeen Singapore, two thousand eighteen South America, Argentina और सेम uh, इंडिया भी था two thousand eighteen, two thousand nineteen is South Korea और two thousand twenty and twenty one because of Covid ये हो नहीं पाया है।
हम्म, क्या बात है। हम्म
अभी मुझे लगता है आप सबकी अगर ब्लेसिंग रहे तो धनश्री ये कंटिन्यू जो जर्नी टू थाउजेंड थर्टीन से जो चल रही है तो वो कंटिन्यू डेफिनेटली होगी।
हम्म हम्म,
तो अभी तो फिलहाल हमारे फेडरेशन कप्स राउंड हुए हैं और अभी आगे वाली जर्नी फिर से इंटरनेशनल वाली चल रही है।
चल रही है।
जी
वाह, क्या बात है। देखा आपने, इतने सारे अचीवमेंट्स की जो हस्ती है वो आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है। ये हमारे लिए बहुत गर्व की बात है और उससे भी ज़्यादा गर्व की बात ये है कि ये हमारे nagpur से बिलोंग करती है। nagpur की एक स्टूडेंट बोलेंगे, ट्रेनर बोलेंगे, जो है वो हमारे भारत का प्रतिनिधित्व कर रही है, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। मैम ये बताइए कि खेलो इंडिया में फर्स्ट टाइम योगा को शामिल किया गया है, तो ये आगे इसकी क्या स्कोप है?
बहुत ज़्यादा, मैं तो बहुत ज़्यादा एज ए इंटरनेशनल प्लेयर मैं बहुत खुश हूँ, क्योंकि देखिए अभी खेलो इंडिया में जैसे योगा है तो मुझे याद है कि यहाँ से ये तो थर्ड ईयर हमारा खासदार क्रीड़ा महोत्सव का भी है, तो यहाँ पे तीन साल पहले भी योगा की शुरुआत खासदार में हुई थी।
राइट। हम्म हम्म
और मैं बहुत सालों से ये चाहती थी कि चाहे वो खासदार रहे या फिर चाहे वो खेलो इंडिया रहे, तो हर एक इसमें योगा क्यों ना आगे रहे, क्योंकि देखिए योगा की शुरुआत अगर इंडिया से हुई है, जब तक हम भारतवासी उसे प्रमोट नहीं करेंगे तो मुझे लगता है हम दुनिया दुनिया तक नहीं पहुंचेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो एक मेरा पहले बहुत ज़्यादा मैं मन से एक इच्छा थी कि स्टार्टिंग धनश्री देखो अगर करना है, आप इंटरनेशनल प्लेयर हो तो आपकी भी बहुत ज़्यादा एक जिम्मेदारी है कि फर्स्ट टाइम योगा ये खासदार क्रीड़ा महोत्सव में आना ही चाहिए।
हम्म
और मैं thanks बोलूँगी सबको, क्योंकि मैंने सिर्फ बोला जो थोड़ा फॉलोअप लिया और खासदार क्रीड़ा महोत्सव में योगा फर्स्ट टाइम आ गया और अभी हमारा थर्ड साल है और देखते देखते आगे और थोड़ा हमारी जर्नी थोड़ी बढ़ती गई, तो खेलो इंडिया में भी इस बार योगा है।
हम्म हम्म
तो मुझे लगता है कि देखिए पहले योगा मिस कहीं आपको इतना नहीं दिखाई दे रहा था, अब सब जगह मैं बोलूँगी योगा है, तो आप जान सकते हैं कि इसकी जो शुरुआत है वो कितने अच्छे से हो रही है और आगे कितने अच्छे स्कोप है। सिर्फ इंडिया में ही नहीं तो फॉरेन कंट्रीज में भी योगा को बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस दिया जाता है। मैं आपको स्पेशली बताना चाहूँगी कि देखिए इंडिया में हम सब योगा को जानते हैं, हमने शुरुआत की है, बट यहाँ से भी बाहर अगर बहुत सारे, अगर एज अ करियर आप योगा अगर चूज कर रहे हो तो बहुत ज़्यादा वैल्यू है। तो आप बाहर मीन्स आउट ऑफ इंडिया जाके भी बहुत सारी चीज़ें वहाँ कर सकते हो, एज अ ट्रेनर आप रह सकते हो।
बिल्कुल।
खुद के स्टूडियोज अपने इंडिया के बहुत सारे लोग हैं जो मेरे सीनियर्स हैं, उन्होंने वहाँ पे मिस डाले, तो बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छा करियर इसमें है। और आप देख रहे हो तो फिलहाल तो अगर चाहे वो दिल्ली स्टेट रहे या फिर कहीं पर भी, तो सब जगह सब जगह योगा हो ही रहा है। तो आप देखिए कि आगे जाके अगर आप इसमें आते हो तो कितना ज़्यादा स्कोप आपको है।
मतलब आगे चल के हमारी जो यंग जनरेशन है उनके लिए योगा का काफ़ी स्कोप बढ़ने वाला है। अच्छा ये बताइए कि क्या योगा का किड्स का पे बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है? मतलब आजकल हम देखते हैं क्या बड़े बुजुर्गों को ही सिर्फ योगा करना चाहिए या फिर बच्चों के लिए भी योगा के बहुत से बेनिफिट्स हैं?
देखिए पहले ना एक मुझे लगता है सबके दिमाग में एक था कि योगा यानी जो अभी एज थोड़े ज़्यादा हो गए उन्होंने करना चाहिए।
हम्म हाँ हाँ, ओल्ड एज के ही लोग सिर्फ योगा करते हैं।
एग्जैक्टली, बट ये थिंकिंग मैं बोलूँगी अभी नहीं है, क्योंकि मैं बहुत सारे अलग अलग जगह जब जाती हूँ तो मैंने देखा है यंगस्टर्स में भी अब जिम से ज़्यादा अवेयरनेस है योगा में आ गया है, तो बहुत अच्छी बात है।
योगा में आ गया।
क्योंकि देखिए अभी घर पे अगर बड़े कर रहे हैं तो छोटे बच्चे जो है ना वो उनको ऑब्जर्व करके सीखते ही है। जैसे अगर मम्मी या पापा कर रहे हैं तो बच्चे कहीं ना कहीं करके देखते हैं और उनको भी लगता है कि हमने योगा में आना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये है कि आप अगर पाँच साल के ऊपर हो, मैं बोलूँगी कि दो तीन साल नहीं, क्योंकि वो एज सही नहीं है। बहुत सारे कॉल्स ऐसे भी आते हैं कि मैम दो या तीन साल का बच्चा योगा कर सकता है। मैं बोलूँगी कि देखिए पाँच साल तक उसे जो खेलना है वो खेलने दीजिए, बट पाँच साल के बाद आप उस आप प्रॉपर एक कोई भी गेम रहे, चाहे वो योगा भी क्यों ना हो, तो योगा में आप उसको डालिए।
हम्म
देखिए जितना आपका स्पाइनल कॉर्ड जो फ्लेक्सिबल रहेगा ना, चाहे बड़ों का रहे या फिर छोटे बच्चों का रहे, उतने हमारे बच्चे हेल्दी रहेंगे। तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है जो यंग जनरेशन है, जो बहुत छोटे छोटे हमारे जो प्लेयर्स रहेंगे या फिर जो योगिक अभ्यास करने वाले लिटिल मास्टर जो रहेंगे, ये उन्होंने अभी से शुरुआत करनी ही चाहिए।
हम्म राइट
अगर वो अभी बचपन से अगर इस चीज़ के लिए अगर अवेयर है तो डेफिनेटली आगे उनका जो भविष्य है बहुत अच्छा और हेल्दी रहने वाला है। तो इसलिए देखिए सिर्फ बड़े होने के बाद ही योगा नहीं करना है।
जी।
मैं सबको बोलूँगी आप छोटे हो तो तभी से शुरुआत कीजिए ताकि आपको हेल्दी लाइफस्टाइल एक जीने का अलग मजा आपको मिलेगा।
अब आ, मेरा लास्ट सवाल आपसे ये है कि इन आ, आगे का फ्यूचर क्या है, मतलब आप अभी और क्या क्या प्लानिंग है आपकी?
देखिए मैं इंडिया के लिए तो एशियन एंड वर्ल्ड चैंपियनशिप में खेल रही हूँ और अब तक इंडिया के लिए मैंने बाईस मेडल जीते हैं।
बिल्कुल। हाँ हाँ। वाह।
और डेफिनेटली अगर आप सबकी ब्लेसिंग है तो मैं बोलूँगी कि अभी जैसे खेलो इंडिया में योगा है तो कुछ सालों के बाद ओलंपिक्स में भी आएगा, तो एक इच्छा है कि उसमें भी पार्टिसिपेट करना है।
हाँ। राइट। वाह, क्या बात है। हमारी बहुत बहुत सारी शुभकामनाएं हैं आपके साथ धनश्री। दोस्तों, INBCN के खास कार्यक्रम में आज हमारे साथ स्टूडियो में उपस्थित हुई थी धनश्री लेकुरवाले, जो कि योगा ट्रेनर है, योगा चैंपियन है। तो और भी इस विषय पर, चूँकि योगा जो है उसका प्रकार, उसकी मुद्राएं, उसके आसन और बहुत सी चीज़ें योगा में सम्मिलित होती हैं, लेकिन फ़िलहाल के लिए हमने सिर्फ कुछ ही मुद्दों पर आज बात करी है। अगले अगले टॉपिक पे हम बाद में मिलेंगे, तब तक के लिए INBCN के इस खास मुलाकात में फ़िलहाल के लिए इतना ही। आप बने रहिए INBCN के साथ। नमस्कार।